यहां का जो सीन है जहां हम ठहरे हुए हैं यहां से पूरा रांची नजर आता है हमारे तीनों तरब जो है वो पहाड़ी है पहाड़ी पहाड़ी है जिसे आप देख पा रहे हैं कि इस साइड पहाड़ी का सीन दिखाई देरा उपर मंदिर बना हुआ है हम लोग जब उधर से दिल्ली से रांची आते हैं तो सबसे पहले फ्लाइट से वही पहाडी मंदिर वाला पहाडी दिखता है और ये फिर वो पुरा शहर दिखाई दे रहा है अप और फिर ये दूसरी पहाडी भी नजरा रही है जहां टीवी टावर भी लगा हुआ है और ये पहाडी का सीन है ये पहाडियों के बीच में बादियों के बीच बसा हुआ है ये खुरसूरत सहर और ये फिर जो है ये सामने फिर ये एक दूसरा पहाड़ी ने जरा रहा आपको ये सामने ये सामने जो है ये पहाड़ी बड़ा सा पहाड़ी है ये और फिर इस तरफ जो है हम देख रहे हैं यहां जो है कबूतर जो है ये दाना चुग रहा है ये कबूतर देखे हमारे करदाओ सब्सक्राइब सब्सक्राइबTT इसपैसे काफ़ कुन्य जणाद देखित अधों Ummm यह रिम्स जो है मेडिकल कॉलेज है यह रांची का सबसे बड़ा होस्पीटल है जारखंड का सबसे बड़ा होस्पीटल है यह काफी एरिया में फैला हुआ है यहां स्टाप वगर रहने का रेसिडेंसियल कॉलोनी भी है रिम्स के स्टाप डॉक्टर्स रहते हैं और ये काफी बड़ा होस्पीटल है ये देखिए आपका बूतर दाना चुगरा और सामने ये पहाड़ी है ये अपार्टमेंट जिस तरह से बना हुआ है ये अपार्टमेंट पहाड़ियों के बीच मे बना हुआ है ये ये देखिए ये बिल्कुल नजर आएगा आपको और ये जो है मैं चोट्राव भार सेंदे खाराया हूं मतलब जो प्फैलाव है राची का जो यहां से दिखता है वो भी मैं आपको दिखा रहा हूं यह जो है पहाड़ी इस साइड भी नजर आ रहा है आपको दूर है यह काफी दूर पहाड़ी है वहां नजर आ रहा है यह पहाड़ी और यह बिल्कुल पास में यह जो एरिया है यह देख रहें आप यहां पर मैं आपको दिखाता हूं फिर यह जो है यह पहाड़ी है उपर देख रहें आप वहां भी उसके नीचे भी कुछ घर बना हुआ है यह देखिए यह पहाड़ी जो है यह पहाड़ी के ऊपर भी लोकुछ बहुत उची नहीं है लेकिन यह बड़ा बड़ा पत्थर चट्टान की तरह पत्थर रखा हुआ है और उस पे भी कुछ घर बने हुआ है और यह देखिए यह पहाड़ी का एरिया है पूरा पहाड़ यह बठारी बड़ा बड़ा चट्टान रखा हुआ यहां और दूर में आपको जो है यह देखिए आपको मस्जिद भी दिखाई देरा इस जगह से मस्जिद की जो गुम्बजें होती हैं सामने दूर फैला हुआ वह एपार्टमेंट बहुत बड़ा बड़ा बहुमंजे रखता यह 17-18 फ्लोर तो होगा ही कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन है और यह देखिए बिलकुल जो पहाड़ी एरिया है यह इसी कारण से यहां हर एक दो-चार दिन में जब भी थोड़ा ज्यादा गर्मी होती है तो बारिस हो जाती है कि सामने वह मेरा जहां मैं देख पा रह हो आ हेल विव नर्सिंग स्कूल का